दिन में खुला रहता है और ये रात में बंद हो जाता है। ये महाराजा बहादुर हैं जो अभी राज चला रहे हैं।
ये दरबार है।
इसको हाथी पे रख के महाराजा बैठ के उस पर शिकार करने जाया करते थे। हम लोग पहुंच चुके हैं Hathua राज के Mahal के पास। ये देखिए हमारे सामने जो है ये Hathua राज का Mahal है, यहीं से हम लोग एंट्री करेंगे। दोस्तों ये जो Hathua राज है वो भूमिहारों के बघोचिया राजवंश के सरदार से संबंधित है। इस राज में जो थे Hathua राज में वो तेरह सौ पैंसठ गांव लगभग थे और तीन लाख इक्यानवे हजार से भी ज्यादा लोग रहते थे इसमें। और यह जो राज था वो Saran मंडल में पड़ता था। Hathua maharaj का जो Mahal है वो कितना सुंदर बना हुआ है, बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है। इनके बहुत सारे यहाँ Mahal हैं और ये एक ख़ास बात यहाँ की ये है कि महाराज जब जिस Mahal में आ जाते हैं वो लोग, उनके फैमिली के लोग मतलब, तो उसमें एंट्री नहीं होती है घूमने के लिए। और जिस Mahal में नहीं रहते हैं वो Mahal हम लोग घूम सकते हैं और जिसमें मतलब आते हैं रह, रह रहे हैं वो जब जाएंगे तब उसमें एंट्री होगी। तो ये जो Mahal है इसमें जो है महाराज के बचपन के खिलौने मैंने सुना है रखा हुआ है, तो चलते हैं वो देखते हैं हम लोग।
यहाँ से आप एंट्री करेंगे और यहाँ पे आप विजिटर्स बुक में आप अपना नाम लिखेंगे, तब जाके आप पूरे Mahal घूम सकते हैं।
ये पुरानी घड़ी लगी हुई है यहाँ पे। ये देखिए हम लोग यहाँ से चढ़ के ऊपर जाएंगे। ये जो है Hathua राज का एक प्रोजेक्ट है जिसमें ट्रेन रूट को दर्शाया गया है Hathua से पटना के बीच की। वाह, क्या अच्छा ट्रेन भी चलेगी। देखो इसका कमाल। Bullet train.
वो है Hathua राज का Mahal,
Palace हो गया है।
Palace, Hathua Raj palace.
Palace और हो गया है पटना के बिल्डिंग ट्विन टावर वाली।
अच्छा, ये ट्विन टावर जो पटना में बना है वो, ये राजेंद्र नगर रेलवे स्टेशन है ना।
दोस्तों ये जो है वो प्रोजेक्ट है अभी, ये प्लेन रूट का, और मतलब अभी बना नहीं है, अभी ऐसा प्रोजेक्ट बनाया गया है, बनेगा मे बी। हाँ, साविया हवाई अड्डा Hathua. चलेगा ना अभी प्लेन?
लाइट कट गई। <laughs> तो अभी लाइट कट गई थी और हमारे लिए जनरेटर चालू हुआ है।
हाँ, दिखाने के लिए। अभी प्लेन उड़ेगी दोस्तों।
तो गाइज़ अब जो है जनरेटर चालू हो गया है हमारे लिए कि ये जो है प्लेन अपने हाईवे पे चल रहा है और ये कतर की प्लेन है <laughs> और ये उड़ने वाली नहीं है क्योंकि ये बस एक छोटा सा प्रोजेक्ट है जो कि सिर्फ हाईवे पे चलेगा अभी, मतलब प्रोजेक्ट। ये रनवे पे ही चलेगी या फिर उड़ेगी भी। तो अभी जिस मंदिर से हम लोग घूम के आए थे यहाँ पे उसकी छवि बनी हुई है, ये थावे माता के मंदिर। और यहाँ ढेर सारे पेड़ पौधे थे तो यहाँ पे भी बनाए गए हैं। मुझे लगता है शिप भी चलेगी।
राजमहल के अंदर हैं और हमारे सामने राजमाता का झूला, ये देखिए।
इसको ना टच करना है, इस पे ना बैठना है दोस्तों।
बुद्ध भगवान है, राजमाता के है।
राजमाता का
रात में नहीं शीशा देखते हैं।
अच्छा, रात में बंद करने वाला है, ये
दोनों तरफ से बंद करने वाला है, बंद करके हो जाएगा।
बंद कर सकते हैं।
हाँ, उसका बाद से दिन में खोला जाता है,
दिन में खुला रहता है और ये रात में बंद हो जाता है। राजमाता का स्पेशल ड्रेसिंग। ये छोटा सा फ्रिज। ये महाराजा बहादुर हैं जो अभी राज चला रहे हैं, राजमाता के नाती हैं। ये है राजमाता, इनका डेथ हो चुका है।
ये क्या चीज़ का है?
मक्खन करने वाला मशीन है।
अच्छा, ये राजमाता है और ये हमारे पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव। ये कौन है?
उनकी बेटा पुतोह है जो राजकुमार है उनकी पुतोह।
अच्छा, ये कोलकाता का बिल्डिंग है।
ये हमारे करंट सी एम, ये सारे खिलौने। ये पुराना फ्रिज है, राजमाता इसको केरोसिन ऑयल से चलाती थी, पता नहीं कैसे चलता होगा, बट ये केरोसिन ऑयल से चलता था। ये फ्रिज है पुराने ज़माने का। यहाँ पे genealogical table of Hathua Maharaj family का बना हुआ है सारे, इतना छोटा छोटा लिखा है कि दिख भी नहीं रहा है।
ये कूलर है, इधर से हाथ से चलाते हैं एक साइड से, दूसरे साइड से इसमें हवा आती है, पुराने ज़माने का है।
होता है वही उसी का मंदिर है ये गोपाल मंदिर।
हाँ, अच्छा राज,
राजमाता पूजा करते थे पटना में, वहां से यहाँ पाए हैं।
हाँ हाँ।
अच्छा राजमाता का मंदिर। इसको हाथी पे रख के महाराजा बैठ के उस पर शिकार करने जाया करते थे। तो हौदा इसको बोलते हैं, हौदा।
हाथी के लिए हौदा। ये है सारे ऑफिशियल्स मीटिंग यहीं पे होते हैं।
तो अब हमने Hathua maharaj का किला घूम लिया है, अब इनके पुराने किले में हम चलते हैं, उसके बाद मंदिर चलेंगे। आपने अभी देखा होगा Hathua राज को कितने अच्छे से डेकोरेशन किया गया है, लग रहा है कि अभी भी महाराजा यहाँ रहते हैं, इतने अच्छे से रखा गया है इसको।
A few moments later.
दोस्तों हम आ गए हैं Hathua maharaj के दूसरे Mahal के पास। ये देखिए सामने, ये है Hathua maharaj का Mahal, ये है एंट्री गेट, ये है Mahal, यहाँ से आपको दिख रहा होगा। मैंने सुना है दोस्तों कि इसमें बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें रखी हुई हैं, मतलब बहुत ही पुराने पुराने फोर व्हीलर्स, गाड़ियाँ, बस, ये मतलब इनकी यूज़ की चीज़ें रखी हुई हैं, लेकिन हमें अंदर नहीं जाने दिया जाएगा आज, इसीलिए क्योंकि महाराज बहादुर जो हैं वो अभी आए हुए हैं और इस Palace में अभी रुके हुए हैं, तो वो अभी किसी को घूमने नहीं देते हैं। वो चले जाएंगे तो फिर घूमने देंगे, लेकिन उस टाइम तो हम रहेंगे नहीं ना छोटी।
तो अभी हम लोगों को परमिशन अंदर नहीं मिलेगा जाने का, क्योंकि वो लोग अभी यहाँ पे स्टे कर रहे हैं, तो बेटर लक नेक्स्ट टाइम।
हम लोग जो Hathua राज के Mahal गए थे सबसे पहले वो Shish mahal था, उसके बाद जो गए वो Palace था।
A few moments later.
अभी जाएंगे हम लोग पुराना किला में। Shish mahal हमने घूम लिया और जो मतलब Palace था उसमें महाराज अभी रुके हुए थे तो घूमने नहीं मिला, बाहर से ही हमने देखा। और यहाँ जो हम अभी आए हैं ये है पुराना किला, तो यहाँ हम लोग घूमेंगे। हम लोग आ गए हैं पुराने किले के सामने। ये देखिए हमारे सामने है ये गेट, यहाँ से हम लोग एंट्री करेंगे। तो इसको पुराना किला इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो है Hathua maharaj का सबसे पुराना घर है।
यहाँ पे एक तोप रखा हुआ है, उधर भी
एक तोप है।
प्यार से प्यार। तो आप लोगों को देखने से लग रहा होगा कि ये कितना पुराना है। ये आप देखिए, बहुत पुराना है, एकदम खंडर टाइप का है। ये सब पूरा ढह रहा है। यही है पुराना किला, बहुत पुराना है, इसलिए ये ढह रहा है पूरा।
जो किला है ये, इसका कुछ कुछ पोर्शन जो है वो रिपेयर किया गया है, कुछ कुछ वैसा का वैसा ही देखने के लिए रहने दिया गया है। जैसे देखिए आप लोग, ये पूरा ही दिख रहा है, खंडर हो चुका है।
सच में ये पूरा खंडर हो गया है, बट इसको एज अ हिस्टोरिकल प्लेस रखा गया है, इसको पूरा तोड़ा नहीं गया है।
ये राज परिवार का मंदिर है, यहाँ पे
शिवलिंग की पूजा की जाती है, लगता है अभी भी होता है, तब तो ये एकदम ताज़े फूल रखे गए हैं।
हाँ।
देखो कितना मोटा मोटा वॉल है, मिट्टी से जोड़ा हुआ।
तो ये सब वॉल जो है मिट्टी से जोड़ा गया है। कितने इंच का होगा आप गेस करिए, बीस पच्चीस इंच का तो होगा ही ये दीवार।
अभी के जो लोग हैं वो बस पाँच इंच का दीवार बनाते हैं, तो कैसा मकान होगा आप समझ ही सकते हैं, कमज़ोर अभी का और पहले पुराने ज़माने का कितना मजबूत होता था। चलो आ जाओ, इधर नहीं इधर।
तो अब हम लोग कहाँ जा रहे हैं?
हम लोग अभी जाएंगे गोपाल मंदिर। यहाँ पे एक फेमस मंदिर है, कहते हैं वहाँ पे एक पोखर है, कहते हैं माता वहाँ से नहाती थी और अंदर ही अंदर सीधे गोपाल मंदिर में चली जाती थी भगवान का पूजा करने। और गोपाल मंदिर इसलिए उसका नाम है क्योंकि वो कृष्ण भगवान का मंदिर है।
और राधा जी का भी।
हाँ
सोनदी हमेशा राधा जी को भूल जाती हैं। इस्कॉन टेम्पल भी हम लोग गए थे तो सिर्फ कृष्ण जी का नाम बोल रही थी।
दोस्तों, ये आंगन है, ये पूरा ये चारों तरफ से घर है और ये कुछ कुछ मैच कर रहा है हमारे घर के आंगन से। मेरे गांव में भी जो घर है हमारा वो आंगन ऐसा ही है, बीच में आंगन है इतना बड़ा और चारों तरफ से ऐसे ऐसे घर है। वैसे अब लोग ऐसा घर नहीं बनाते हैं आंगन वाला, लोग थोड़ा क्लोज क्लोज टाइप का घर बनाते हैं, खुला खुला नहीं रहता है। लेकिन हमारा घर ऐसा ही है, तो मुझे थोड़ा याद आ रहा था। तो ये सामने जो है वो अस्तबल बना हुआ है घोड़ा रखने के लिए, मतलब महाराजा Maharani जो थी वहाँ घोड़ा रखा करती थी।
यहाँ पुराने किले में खेती भी करी जा रही है। ये सब जो है धनिया की खेती करी गई है और ढेर सारे फ्लावर्स भी लगाए गए हैं ये पुराना Mahal को डेकोरेट करने के लिए। दोस्तों यहाँ इतने सारे सुंदर सुंदर फूल हैं कि मेरा मन कर रहा है कि मैं उसको तोड़ के अपने बालों में लगा लूँ, बट बट ये बात गलत है, इसीलिए मैं गलत काम नहीं करती हूँ, इसलिए मैं नहीं तोड़ूंगी।
Oh my God! Wow!
हम लोग गोपाल मंदिर के गेट के पास पहुंच चुके हैं। ये है मंदिर का एंट्री गेट और यहीं से हम लोग एंट्री करेंगे। वैसे मुझे लग रहा है इनका नाम होगा गोपाल मंदिर, लेकिन यहाँ के लोकल भाषा में गोपाल मंदिर कहा जाता है। तो चलते हैं, देखते हैं क्या नाम है इनका। क्या छोटी, तुम्हें क्या लगता है?
मुझे तो लगता है कि गोपाल मंदिर ही नाम होना चाहिए क्योंकि कृष्ण भगवान का दूसरा नाम गोपाल भी है।
हाँ, मुझे भी ऐसे ही लगता है। दोस्तों अभी जस्ट मेरे सामने वो पोखर है जहाँ Maharani नहाया करती थी और सीधे अंदर अंदर ही मंदिर में प्रवेश कर जाती थी पूजा करने के लिए। तो ये देखिए, ये पोखर है। दोस्तों हमारे सामने जो है वो स्ट्रक्चर बिल्कुल किला टाइप का लग रहा है, क्योंकि लग रहा है लग रहा है वो Maharani ने ही बनवाया होगा, तो इसीलिए वैसा स्ट्रक्चर है।
आप देख सकते हैं हम लोग मंदिर में आ चुके हैं,
नहीं नहीं अंदर नहीं जाना है। ये सब फोटो लीजिए, फोटो लीजिए, वैसे फोटो ले लीजिएगा।
बाहर से ही दर्शन करना होगा। हमने गोपाल मंदिर के दर्शन कर लिए हैं और तो और हमने पंडित जी से पूछ के कंफर्म भी कर लिया, इसका नाम गोपाल मंदिर ही है, बट यहाँ के जो लोकल होते हैं वो गोपाल मंदिर ही इसको कहते हैं। और ये जस्ट बगल में जो है मैरिज हॉल है। मुझे लगा इसी मंदिर का कुछ सजावट किया गया होगा, बट ये मैरिज हॉल है।
हमने मंदिर में दर्शन कर लिए और ये सही छोटी बता रही थी कि राधा और कृष्ण दोनों का ही मंदिर है और Maharani जो थी इसमें पूजा किया करती थी, तो वहाँ से एंट्री करती थी पोखर के पास से, मंदिर के अंदर ही निकलती थी।
ये रानी का अपना पर्सनल पोखर था, यहीं पे रानी नहाया करती थी और मंदिर जाया करती थी।
ये एक ही पोखर नहीं, ऐसे ढेरों पोखर हैं यहाँ पे उनके।
हाँ, ये पूरा Hathua जो है उन्हीं का है, वही ओन करते हैं। और जितने भी यहाँ पे स्ट्रीट शॉप वगैरह है, Maharani को हर मंथ पैसा देते हैं।
अभी जो Raja हैं जो राज को चलाते हैं उनको।
क्योंकि
तो इसी के साथ इस vlog को यही करते हैं एंड। और अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो do like, share and subscribe.
do like, share and subscribe.